Hello engineers, welcome to the next session. इस सेशन में हम दो पार्ट्स बनाने वाले हैं। ये देख सकते हो, ये हमारा है पिस्टन और दूसरा है हमारा Crankshaft. ये हमारा Four Cylinder engine के कंपोनेंट्स हैं, ठीक है। तो इस सेशन में हम दो कंपोनेंट्स को कंप्लीट करने वाले हैं। तो ध्यान से देखो, एक कोना पकड़ लो, ठीक है, और खत्म होते ही प्रैक्टिस करो, नहीं तो भूल जाओगे फिर। ओके, चलिए फिर शुरू करेंगे। और अगर आप इस लेक्चर को यूट्यूब में देख रहे हो, DigitalCADD App का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अभी फौरन DigitalCADD App को इंस्टॉल कर लो, SolidWorks full premium course enrol करो और SolidWorks में मास्टर बन जाओ, समझे। इस प्रीमियम कोर्स में हमने बिगिनर टू एक्सपर्ट लेवल की ट्रेनिंग दी है। कोर्स एक्सेस लाइफ टाइम रहेगा, कोई भी अपडेट्स आपको हमेशा के लिए मिलती रहेगी, ठीक है। देखो, अगर आप एक मैकेनिकल इंजीनियर हो तो आज नहीं तो कल इस तरह का डिजाइनिंग सॉफ्टवेयर आपको सीखने ही पड़ेंगे। सिर्फ डिग्री डिप्लोमा लेकर जाओगे तो कोई नहीं पूछने वाला है, कुछ एक्स्ट्रा स्किल रहेगा तो काम बनेगा। तो देर मत करो, आज नहीं तो कल आपको सीखना ही है, तो क्यों ना आज ही सीख लो, है ना। चलो फिर जल्दी से DigitalCADD App को इंस्टॉल करो, कोर्स इनरोल करो और सीखना चालू करो। अभी चलिए इसको हम शुरुआत करेंगे, ठीक है। तो गौर से देखिए इस ड्राइंग को, ये पिस्टन है, आप इस पे डबल क्लिक करके जरा जूम कर लीजिए। सी, इसको हम क्या करेंगे, आधा पोर्शन बना के रिवॉल्व करेंगे, फिर ये पोर्शन बनाएँगे, फिर ये कटआउट बनाएँगे, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करेंगे। स्केच में जाते हैं, यहां से फ्रंट प्लेन, और आपको एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल सेंटर लाइन ले लेना है, ऐसा और ऐसा, जो कि मैं हमेशा लेता हूं। सी, समझे। अब यहां पे देख लीजिए, इधर कितना हमारा 76 है, ये हमारा 79 है और टोटल डायमीटर 85 है। तो इस तरह से हमें कुछ काम करना होगा। देखिए बिल्कुल सिंपल है, आप यहाँ से लाइन ले लो, डायरेक्ट ऊपर चले जाओ, नो प्रॉब्लम, यहाँ तक चले जाओ आप, समझे। और यहाँ ऐसे चले जाओ और ऐसे राइट क्लिक करके सेलेक्ट कर लो। फिर यहाँ आपको नीचे आना है, इधर से डायरेक्ट सीधे चले जाओ। तो यहाँ से मैंने ऐसा लिया, कुछ ऐसा, और कितने ग्रूव है, 1 2 3 ग्रूव है। तो हम लोगों को 3 ग्रूव क्रिएट कर लेना है। एक हो गया, दो हो गया, और यहाँ आप एक एक्स्ट्रा ले लीजिए, ठीक है। ये 3 हो गया, 1 2 3, ठीक है। यहाँ से ऐसा राइट क्लिक करके फिनिश। अभी देखिए ये यहाँ तक हमने बना लिया है। अच्छा, यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन लेनी होगी हम लोगों को, कुछ इस तरह से, और यहाँ पर बाकी का डायमेंशन डाल लेते हैं, चलो तब जाके बाकी का काम होगा। सी, अभी देख लो ये टोटल हमारा 76 है। अल्ट और टैब प्रेस करेंगे, 76, गुड। और ये मेरा 79, यहाँ तक 79, मतलब इसको और इसको पकड़ के हम 79 ले लेते हैं। ओके, दूसरा क्या है, ये टोटल हमारा 85 है, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपको 85 ले लेना है। काम हो गया फिनिश। स्केप करेंगे और जरा ध्यान से देखो, इसको, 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 इसको कोलिनियर कर दो, फिर इसको, इसको, इसको कोलिनियर करना है, प्लस इक्वल भी करना है। गुड। अब डायमेंशन डालते हैं। चलिए, तो आप देख सकते हो ये जो ग्रूव है हमारा उसका 4.3 है, मतलब ये हमारा 4.3 रहेगा, ठीक है। और ये जो है 7.3 है, मतलब ग्रूव के बाद ये जो है वो 7.3 का है। एक और चीज है, स्केप करके इसको, इसको और इसको तीनों को हम इक्वल कर देते हैं। काम हो गया हमारा इतना, आगे का काम बाद में करेंगे। सी अभी और डायमेंशंस डालने हम लोगों को। ये टोटल हाइट देख लीजिए 90 का है, तो मैं यहां से यहां तक 90 डाल देता हूं, 90 90। ये देखिए हमारा फुल्ली डिफाइन हो चुका है। क्लियर। अगला सी, अभी ये देखो हमारा 5 का हाइट दिया हुआ है, यहां हम लोगों को एक आर्क लेनी होगी, समझे ना, एक आर्क लेनी होगी। तो यहां हम जाएंगे इधर 3 पॉइंट आर्क, 1 2 और ऐसा कुछ मैंने ले लिया। राइट क्लिक करके सेलेक्ट। एक काम जरूर कीजिएगा, इस आर्क का जो सेंटर है उसको सेलेक्ट करके कंट्रोल और इसके बराबर आपको कोइंसिडेंट कर देना है। दूसरा काम ये करना है, यहां से यहां तक का हमें वर्टिकल हाइट लेनी है, कितने, 5 की। यस, अब इसकी हाइट हमें देखनी होगी, कितनी है इसकी हाइट, देख सकते हो, ये देख लो हमारा 85 दिया हुआ है। सी, तो आप इसको 85 का ले लो और ये हमारा काम फिनिश। सी, इतना ही पहले हमें कर लेना है। हाफ पोर्शन बना लिए, उसके बाद हम उसको रिवॉल्व करेंगे। इतना ही पैरामीटर्स है ना, और कुछ तो नहीं दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है, बाकी का करेंगे बाद में, फिनिश करेंगे। अब हम इसको कर लेते हैं revolve. Revolve which axis, this axis, इस एक्सिस को सेलेक्ट कर लीजिए। ये हमारा काम हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर जाइए प्लेन वाइट, और आप यहाँ से क्रोम वगैरह जो लेना है ले लीजिए, आपकी मर्जी, ठीक है। यहाँ पर क्रोम इसको ले लीजिए, सी साइनी <laughs> मुझे काफ़ी पसंद है, आप ब्रास भी ले सकते हो, आपकी मर्जी। चलिए हम ब्रास रखते हैं, ठीक है, स्पेस करके आइसोमेट्रिक। अगला स्टेप जरा गौर से देखिए, यहाँ पर दो सिलेंडर बनाना है और फिर हम उसमें होल डालेंगे, ठीक है। कैसे करेंगे चलिए देखते हैं, नो प्रॉब्लम। बीच का गैप हमारा 38 दिया हुआ है, ये भी आसानी है, डोंट वरी। आप यहाँ से राइट प्लेन ले लो और स्केच में चले जाओ, गुड।
अगर आपको इस तरह से काम करने में परेशानी हो रही है तो आप इसको क्या कर सकते हो, यहाँ से ऑफ कर सकते हो, ठीक है, ताकि आपको दिक्कत ना हो। और यहाँ पर सर्कल ले लेते हैं एक, इसमें स्मार्ट डायमेंशन देख लीजिए, बड़ा वाला डायमीटर लेंगे हम पहले 45 का, तो आप यहाँ पर 45 डायमीटर ले लो पहले। और इसकी हाइट कितनी है ये देख लो, 27। इस तरह का पिस्टन हमने रेडियल इंजन में बताया हुआ है, मिलता जुलता है, ठीक है, तो ज़्यादा आपको परेशानी नहीं होगी। और यहाँ से आपको यहाँ पर 27 ले लेनी है, उसमें भी 27 का ही था। स्केप करेंगे और इसका सेंटर और इसका ओरिजिन पकड़ के वर्टिकली हम अलाइन कर देंगे, ठीक है। ये देखिए हमारा एक काम तो हो चुका है। अब हम करेंगे इसको एक्सट्रूजन। आप इसको भी फ्लिप कर सकते हो, no problem. Up to next कर दो और यहाँ आपको ऑफसेट लेनी होगी, कितने, 38 का आधा 19 होता है, तो आप 19 का ले लीजिए। दिख रहा है क्या? शाबाश। ये देखो यहाँ पर 38 दिया हुआ है, सेंटर से हमने लिया तो 19 हो जाएगा, ठीक है। ये रहा हमारा। फ्लिप करेंगे तो ऐसा हो जाएगा, तो हमें जो भी डायरेक्शन में चाहिए आप उसके हिसाब से फ्लिप करके ले लो। एक ये काम हो गया। अब इस एक्सट्रूजन को हम क्या करेंगे, मिरर करेंगे, ठीक है। इसको सेलेक्ट कीजिए, यहाँ आपको मिरर में जाना है और कौन सा प्लेन आप इधर लीजिए और ये राइट प्लेन को सेलेक्ट कर लीजिए, देन ओके। सी ये देखो बन गया हमारा। अब यहाँ होल भी तो डालना है, तो होल का डायमीटर कितना है ये देखिए 33.8 का है, 33.8। उसी तरीके से हम राइट प्लेन को लेंगे फिर से, ओके। और अगेन हम यहाँ पे वही, अगर आपको नहीं दिख रहा है सेंटर तो आप यहाँ पे जाइए और इसको ऐसे लीजिए, तो आपको सेंटर हाईलाइट हो जाएगा, यहाँ पर आप ले सकते हो, तो फिर आपका काम थोड़ा सा आसान हो जाएगा। 33.8 का लेना है, ओके, फाइनली डन। अब आपका काम हो जाए तो आप यहाँ से ऐसे कर लीजिए, फिनिश इट। अब इसको हम एक्सट्रूडेड कट करने वाले हैं, बट बोथ साइड, यहाँ से आपको बोथ साइड कर देना है, से ओके टू इट। ये देख लो काम हो गया हमारा, सी आसान है ये सब। अब अगला स्टेप क्या करना है, ये जो कटआउट दिया हुआ है ना इसको करना होगा हम लोगों को। तो इसको क्यों लिया गया है, जब ये घूमेगा ना तो ये जो कनेक्टिंग रड है हमारा ये इधर से टकराना नहीं चाहिए, है ना, नहीं तो डैमेज होगा ना हमारा पिस्टन वगैरह, तो इसलिए ये कटआउट क्रिएट किया गया। जब ये घूमेगा, जब ये घुमाएंगे तो ये नीचे ऊपर होगा, तो ये घूम के यहाँ पर टच हो जाएगा, तो टच नहीं होना चाहिए, इसलिए कटआउट दिया गया, ठीक है।
यहाँ आप लेते front plane and then okay. आप यहाँ से एक सेंटर लाइन ले लो, मैं हमेशा इन्फिनाइट लेता हूँ, आदत हो गई है ऐसा कुछ, देन ओके देन ओके, ठीक। एक लाइन ले लो आराम से आप यहाँ से पकड़ के कुछ ऐसा, राइट क्लिक सेलेक्ट, इसको आप मिरर कर सकते हो तो कर लो, इसको सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से mirror about this one, then okay. Arc लेना है आप आर्क ले लीजिए कुछ इस तरह से, बिल्कुल सिंपल है, देखने में लगता है कितना टफ है बट ऐसा कुछ भी नहीं है, समझे। यहाँ से यहाँ तक मैंने ले लिया, राइट क्लिक सेलेक्ट, डायमेंशन डालेंगे, 50 का है, ये मेरा 12 का है, ये मेरा 40 का है, ये हमारा 50 रहेगा, ये हमारा 12 रहेगा और ये हमारा 40 रहेगा। दैट्स इट, इतना ही करना है, बाकी यहाँ पर फिलेट करना है वो बाद में करेंगे। इसको लेता हूँ, चलिए फिर इसको हम कट आउट करेंगे, एक्सट्रूडेड कट लेते हैं, इस स्केच को सेलेक्ट कर लेंगे, अप टू नेक्स्ट कर देते हैं यहाँ से, अप टू नेक्स्ट, नहीं तो थ्रू ऑल कर दो, एक साइड थ्रू ऑल कर देते हैं आर पार। बट यहाँ जो है ना हम लोगों को बॉटम से देखना होगा, ये जो पोर्शन है यार ये हमारा यहाँ तक लाना पड़ेगा, तो आपको थोड़ा सा ऑफसेट डालना पड़ेगा यहाँ से, इधर से नहीं, हम फ्लिप करेंगे, ये देख लो हमारा या तो 32 के आसपास, नो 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 35, सॉरी 25, इस तरह से हमें करके एक बार चेक कर लेना चाहिए। ये हमारा कट नहीं होना चाहिए ना, नहीं तो एक और चीज़ है, यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, आ, इधर आपको प्लेन ले लेना है कुछ इस तरह से, आप इसको ज़रा फ्लिप भी कर लो, ये देख लो हमने इसको फ्लिप कर दिया तो हमारा काम हो जाएगा, ठीक है, ओके। ये देखो हमारा काम हो गया, एक साइड से हमारा कट गया। अगला स्टेप, इसको हम मिरर कर सकते हैं। तो मिरर कैसे करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे, यहां से मिरर लेंगे और मिरर में हम इस बार कौन सा प्लेन लेंगे, ये फ्रंट वाला प्लेन लेंगे, सी इस तरह से, देन ओके। ये देख लो। अब एक और काम यहां पर करना है हम लोगों को, 10 एम एम का फिलेट डालना है, ठीक। यहां पे लीजिए 10 ऑलरेडी लिया गया है, इसको, इसको और यहां से फिर इसको और फिर इसको, सबको ले लेते हैं, ठीक है, देन ओके। सी ये देख लीजिए हमारा इस तरह का हो गया है।
ओके, फाइनली हमारा ये काम हो चुका। अच्छा, कहीं पर अगर कुछ फिलेट विलेट है तो आप डाल सकते हो, बट ऐसा कुछ नहीं दिया है, समझे। बिल्कुल एज इट इज़ हम रहने देते हैं। हमारा काम हो चुका, पिस्टन हमारा रेडी है। हाँ, थोड़ा बहुत अगर इधर वन वन टू टू का आप डालना चाहो तो डाल सकते हो, ये अपने तरफ से है, ठीक है। ऐसा आप कुछ ले सकते हो, ठीक है, ये कोई ज़रूरी नहीं है, आप यहाँ से डाल दीजिए। ओके, इस तरह से भी आप ले सकते हो, चलो रहने देते हैं। ओके, सी लेना है तो ले लो, नहीं तो ये कोई ज़रूरी नहीं है, बस, है ना। बस ये मैंने ले लिया। अंदर में भी कुछ लेना है तो आप ले सकते हैं, जैसे कि इस फेस में कुछ डालना है, इसमें डालना है, और इस फेस में डालना है, इसमें डालना है, तो आप डाल सकते हो आराम से, नो इशू, ठीक है। कुछ इस तरह से वन वन का ले लिया मैंने, बाकी ये ज़रूरी नहीं, ठीक है, यहाँ पर दिया नहीं है, ये मैंने अपने तरफ से बोल दिया है, लेना है तो ले सकते हो। अच्छा, यहाँ पे तो हमने डाल दिया, ये, ये नहीं चाहिए था यार, तो आप इसको या तो चाहिए तो आप इधर वाला भी ले लो, समझे। चलो ठीक है, ले लेते, कोई इशू नहीं, ठीक है। ये देख लो, इधर जो लग छोटा छोटा ले लिया। अगर आपको कम करना है तो थोड़ा कम भी कर सकते हो, ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एम का, and then okay to it. और इसमें भी आप चाहो तो ज़ीरो पॉइंट फाइव का ले लो, ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एम, ठीक है। ओके, सी ये हमारा पार्ट बन के तैयार है। इधर भी कहीं फिलेट विलेट डालनी है थोड़ा बहुत तो आप ले सकते हो, सी ऐसा, और इधर कुछ लेना है तो ले सकते हैं आराम से, है ना, ऐसा कुछ ले लो। कुछ इस तरह से आप सेलेक्ट करते जाओ फेस को, ये अपने आप ले लेता है, नो इश्यू, ठीक है, कुछ इस तरह से। ओके, दैट्स इट, इतना ही है, ज़्यादा हम नहीं करेंगे, काम हो गया हमारा फिनिश। चलो आई थिंक ये हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। चलिए इसको हम सेव कर देते हैं, और ये हमारा पार्ट नंबर वन रहेगा, इसको बोलेंगे हम पिस्टन, पिस्टन इंटर। अब दूसरा है हमारा Crankshaft. तो जरा नीचे आ जाते हैं हम, इसको जरा गौर से देखते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेप है इसमें, तो जरा आंखें खोल के, ठीक है, ध्यान से देखो। तो यहां से हम लोगों को शुरुआत करनी है इस जगह से। ये देख लो जरा गौर से, ये एग्जैक्टली हमारा सेंटर रहेगा और ये ओरिजिन से नीचे ये लिया गया है। ये जो शेप है वो ये वाला है, यहाँ पर देखिए सेक्शन बी बी दिया गया है, समझे। तो यहाँ से ये कटा हुआ पोर्शन कैसा दिखेगा उसका डायमेंशन दिया है और हैचिंग दिया है, मतलब सेक्शन के बाद। तो ये हमारा राइट हैंड साइड है और राइट हैंड साइड से ही हमें बनाना है यहाँ पे, समझे। तो सबसे पहले हमें एक सर्कल लेना है, कितने का, 72 का, और उसको 38 में हम क्या करेंगे, एक्सट्रूजन करेंगे। एक नया फाइल लेते हैं, पार्ट, देन ओके।
और हम लेते हैं यहाँ से स्केच, ये लिया राइट प्लेन। आप चाहो तो यहाँ सेंटर लाइंस ले सकते हो, बट ऐसी कोई ज़रूरी अभी तो नहीं है बॉस, ठीक है। इसका जो डायमेंशन है वो 72 रहेगा। गुड, सी ये देख लो 72 दिया हुआ है और हम इसको फिनिश करेंगे। अब यहाँ आपको एक्सट्रूजन करनी है, कितनी देख लो यहाँ पे 38 का है, तो आप यहाँ पे 38 डाल दो एंड देन ओके कर दो, समझे। यहाँ से प्लेन वाइट और यहाँ से स्टील लेना है, स्टील ले लो लाइक दिस, ठीक है। या तो फिर ब्रश्ड स्टील लेना है तो ब्रश्ड स्टील ले लो, ओके ठीक है। अब अगला स्टेप क्या है, इस फेस के ऊपर, इस फेस के ऊपर हमें ये वाला बनाना है, ये वाला, ठीक है। तो चलिए बनाते हैं, क्रैंक बनाते हैं, ठीक है। चलिए फिर इसको सेलेक्ट करेंगे। अब यहां हम लोगों को थोड़ा सेंटर लाइंस की ज़रूरत पड़ेगी। एक हम वर्टिकल ले लेते हैं, दूसरा हॉरिजॉन्टल ले लेते हैं। ओके, क्लोज इट। ज़रा ध्यान से देखो, ऑल्ट और टैब प्रेस करता हूँ। नीचे हमें एक दो सर्कल चाहिए, आराम से ले लो दो सर्कल, नो प्रॉब्लम। एक ये ले लो, दूसरा ये ले लो, ठीक है। पहले वाले का डायमीटर कितना है, इसका डायमीटर कितना है, तो इसका डायमीटर ये देखो यहां दिया हुआ है 54 का है, क्योंकि सेक्शन यहां से लिया गया है, तो यहां 54 है, तो आप इसको 54 ले लो। ओके, दूसरा क्या है, दूसरा यहां पर 36 रेडियस, मतलब 72 इसका डायमीटर होगा, तो आप यहां से 72 डाल दो। गुड। अगला स्टेप क्या है, ओरिजिन से इसका नीचे कितना 44 लेना है, तो आप इसको 44 डाल दीजिए। गुड। नेक्स्ट स्टेप क्या है, इसको स्किप करते हैं, एक लाइन ले लेते हैं सिंगल सा, इस तरह से हम टेंजेंट कर देंगे। राइट क्लिक करके सेलेक्ट, इसको प्रॉपरली आप टेंजेंट कर लो। येलो मिरर, इसको select, mirror about this vertical centre line. Good. और यहां हमें एक आर्क लेनी है, कुछ इस तरह से, कुछ ऐसा। राइट क्लिक करके सेलेक्ट। दोनों के बीच का एंगल कितना, 33, इसका रेडियस कितना 80, इसका रेडियस 80 कर देते हैं, और दोनों के बीच का एंगल हमें 33 लेना है, ठीक है, इस तरह से। ये फिर भी हमारा फुल्ली डिफाइंड नहीं हुआ है, तो क्या करना है, ये देखो, इसको एक बार ड्रैग करके चेक कर लो। इसका देखो ओरिजिन पकड़ना है, इसको पकड़ना है, कोइंसिडेंट कर देना है। यस, फिनिश्ड। अब यहाँ ट्रिम कर देंगे इसको और इसको, दोनों को ले लिया। अभी देखो यहाँ पर क्या करना है, सो आगे आपको पता चल जाएगा, डोंट वरी। ये मैंने लिया है क्योंकि एक ही बार में मैं इसको और इसको दोनों को लेना चाहता हूँ, बस, ठीक है, फिनिश फिनिश।
अब ज़रा गौर से देखो, इसको एक्सट्रूजन करेंगे और कितना हमें एक्सट्रूजन लेना है, तो ये देख लीजिए हमारा 15 लेना है, ये हम 15 ले लेते हैं। गुड, मर्ज रखना है, ओके सी। अब इस पे जाइए, स्केच में जाइए, फिर से एक्सट्रूजन में जाइए। अब इस पे जाके ज़रा इसको आप डिलीट कीजिए, ये और ये ले लीजिए, ठीक है। अब इसको कितना लेना है, तो यहाँ से यहाँ तक 15 हो गया और ये मेरा 46 हो गया, तो यहाँ आपको 15 प्लस 46 डालना होगा, 15 प्लस 46 इस तरह से। तो यहाँ से यहाँ तक का 46 ही रहेगा। आप चेक करना चाहें तो कर सकते हैं। कैसे दिखाता हूँ मैं, इवेल्युएट में जाइए, यहाँ से इधर से इधर पकड़ लीजिए, कितना आ रहा है देखो, ये मेरा 46 का आ रहा है, ये देखो सेंटर वाला, समझ में आई बात। तो यहाँ पर 46 आ रहा है जो कि हमें चाहिए। गुड। अच्छा, यहाँ एक और अपने तरफ से हम एक यहाँ पर कट आउट करना चाहते हैं, स्पेस आइसोमेट्रिक, स्केच में जाएंगे या तो फिर हम यहाँ से फ्रंट प्लेन लेते हैं, स्केच में गए, यहाँ पर मैं अपने तरफ से कर रहा हूँ, इसके लिए कोई ज़रूरी नहीं है। यहाँ से हमने ऐसा लिया, ऐसा लिया और ऐसा लिया, ठीक है। राइट क्लिक करके डिलीट। ये मैं अपने तरफ से कट आउट कर रहा हूँ फॉर बेटर लुक एक्चुअली, और ये कोई ज़रूरी नहीं है, आप मत करना। तो इस तरह से मैंने इसको एक कटआउट कर लिया है इस तरह से, ठीक है। बाद में देखेंगे क्या करना है इसमें। सो अच्छा, इतना होने के बाद इसको आप सेव करते चलो, देन ओके Crankshaft मैंने सेव कर दिया। आगे बढ़ेंगे हम लोग ज़रा। अब ऐसा ही मुझे इस साइड भी चाहिए, समझ में आ रही बात? ऐसा ही मुझे इस साइड चाहिए, मतलब ये और ये दोनों को लेना पड़ेगा। तो इसके सेंटर में मुझे एक प्लेन लेना होगा, ठीक है। कैसे? डोंट वरी, यहाँ हमने बताया है। आप इस फेस को ले लो और इस फेस को ले लो, दोनों फेस के बीच में एक हमारा बाइसेक्टर प्लेन आ गया, या बाइसेक्ट या मिड प्लेन बोल सकते हो इसको, ठीक है। अब चलिए हम इसको करेंगे मिरर। कैसे करेंगे मिरर? तो आप इस पे जाइए, मिरर, प्लेन पहले ले लेना है और फीचर लेना है, बॉडी लेना है, जो लेना है ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर फीचर लोगे तो मल्टीपल लेना पड़ेगा, बॉडी लेंगे तो एक ही में हो जाएगा हमारा। सी, और यहाँ इंटरसेक्ट हो रहा है, दोनों एक जगह पर घुस रहे हैं, बट ये मर्ज होके एक ही ऑब्जेक्ट को बना लेगा, समझे, कोई इश्यू नहीं है। ये देख लीजिए, तो इतना काम हमारा हो गया है। अगला स्टेप, यहां तक हमने तो कर दिया, ये भी हमारा आ चुका है। सी, मतलब हमारा यहां तक काम हो चुका है। अभी हम क्या करते हैं, इसको इधर लेना है, मतलब ये जो दोनों है इसको हम मिरर करेंगे, बट ये ऊपर है, ये नीचे है, मतलब 180 डिग्री में हमें रोटेट भी करना होगा। इसको हम क्या करेंगे, पहले मिरर करेंगे फिर उसको रोटेट कर लेंगे, ठीक है। चलिए फिर कैसे करना है, तो अगेन मुझे यहां पर इसका भी देख लीजिए 46 का ही है, समझे? यहाँ पर देख लीजिए 46 का ही है, तो ज़्यादा फर्क नहीं। इसके सेंटर में हम क्या करेंगे, सॉरी यहाँ पर इधर से इधर से हमें मिरर करना है, तो ज़्यादा आपको टेंशन नहीं होगी। सिंपल है, इसके बीचों बीच में हमें एक प्लेन की ज़रूरत है बस। ओके, कैसे लेंगे, एक लिया प्लेन, सेलेक्ट करो सेलेक्ट करो, ये रहा हमारा। ओके ठीक है, अब मुझे क्या करना है, इन सबको मिरर करना है, फिर बाद में हम उसको क्या करेंगे, रोटेट करेंगे। चलिए कैसे करते हैं सो देख लेते हैं। मिरर लेते हैं, ये लिया मिरर, ये लिया plane, this is the body. अच्छा, इस बार आपको मर्ज नहीं करना है क्योंकि हमें इसको रोटेट करना है 180 डिग्री में। तो अगर मैं मर्ज कर दूंगा तो ये रोटेट नहीं हो पाएगा, इसके साथ ये भी रोटेट हो जाएगा। तो हमें इसको मर्ज से हटा देना है, देन ओके कर देना है। अच्छा, अब इसके बाद इस पोर्शन को, यानी यहां पर देखिए दो बॉडीज हो चुके हैं, एक पहला वाला था जो, और अभी जो मैंने मिरर किया है वो। तो हम लोगों को मिरर टू वाला कंपोनेंट को रोटेट करना है, वो भी 180 डिग्री में। तो यहां पर देख सकते हो मूव एंड कॉपी बॉडी का एक टूल है। अगर ये आपको यहां नहीं मिलता है तो आप क्या कीजिए, इधर जाइए, कस्टमाइज में जाइए और कमांड्स में जाइए, ये हमारा फीचर है और यहां आपको मिल जाएगा। See this is the tool. अगर इधर ड्रैग करके लाएंगे तो यहां से गायब हो जाता है, इधर भी गायब हो जाएगा। तो हमें अभी इस पार्ट को बनाने के लिए दो पार्ट, दो कमांड्स की ज़रूरत है। एक तो ये हमारा हो गया मूव कॉपी बॉडी, इसको ड्रैग करके इधर रख लो, और ये हमारा कंबाइन है, तो कंबाइन को भी मैं यहाँ पे रख लेता हूँ। कंबाइन क्या करता है, मल्टीपल बॉडीज को कंबाइन कर देता है, यानी सिंगल कर देता है। ठीक है, चलो तो अब मुझे क्या करना है, इसको 180 डिग्री में रोटेट करना है। तो यहां पर जाइए, मूव एंड कॉपी बॉडी, पहले तो body to select this body, और मुझे किस डायरेक्शन में रोटेट करना है, तो ये वाला जो दिख रहा है, ये वाला, ये वाला, एक्स वाला, समझे ना, आप इसको पकड़ के ये देखिए यहां पर आपको एंगल दिखेगा, एक्स वाला 180 डिग्री में मैंने रोटेट कर दिया, एंड देन ओके कर दीजिए। सी ये परफेक्ट हो गया, ओरिजिन से ही रोटेट हुआ है, बिल्कुल परफेक्ट 180 डिग्री में हमारा आ चुका है। ठीक है, अब मुझे बताइए जरा सा और क्या बाकी रह गया है, हमारा काम कहां तक हो चुका है, हमारा काम यहां तक हो चुका है। अभी टोटल मैं क्या करता हूं, एक और प्लेन लूंगा और सबको उठा के इधर मिरर कर दूंगा, बात खत्म हो जाएगी फिर। तो अगला स्टेप हमारा क्या रहेगा, एक और प्लेन यहाँ पे इन दोनों के बीच में कुछ इस तरह से, देन ओके, और मैं अगेन यहाँ पे मिरर लेता हूँ। प्लेन तो मेरा ऑलरेडी सिलेक्टेड है, bodies this one and this one, then okay.
यस, ये देख लो हमारा काम हो चुका। अच्छा देखिए यहाँ पर अभी कुल मिला के चार बॉडी है, है ना। इन चारों को मिला के हमें एक बॉडी में कन्वर्ट करना है, उसके लिए आपको कंबाइन लेना पड़ेगा। एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया और चार हो गया, समझे। ये ऐड रखना है और ओके कर देना है। ये देखो यहाँ पर एक बॉडी हो गया, समझे, यानी ये सब यूनाइट हो गया। अभी जितने भी डेटम प्लेन्स है उन सबको आप हाइड कर सकते हो, सेलेक्ट कर दीजिए और यहाँ से हाइड कर दीजिए। बस इतना काम तो हमारा हो गया बॉस, देख लो कितना आराम से हो गया हमारा, ठीक है। अब नेक्स्ट ये देखो यहाँ तक हमारा काम हो चुका है, ये देखो यहाँ तक हो चुका है, समझे। नेक्स्ट क्या है, यहाँ पर हमें 144 mm डायमीटर का एक सर्कल लेना पड़ेगा। इसको सेलेक्ट कीजिए, स्केच में जाइए और यहाँ से 144 लेना है, ले लेते हैं 144, 144। और यहाँ पर 110 का एक और सर्कल लेना है, बट ये पीसीडी रहेगा, इसको आप कंस्ट्रक्शन में कर सकते हो। 110 का 110। एक और सर्कल लेना है यहाँ पर 10 डायमीटर का, मतलब होल है यहाँ पर, आप इसको इधर ले सकते हो और यहाँ से आप 10 डाल दो, ठीक है। अगला स्टेप क्या है, इसको हम पैटर्न कर लेंगे। यहाँ से circular pattern, in number of item 10 कर देते हैं, क्योंकि 10 नंबर्स लिखा हुआ है इधर, इसलिए डायमीटर 10 और 10 नंबर्स दोनों सेम। ये तो मैंने ले लिया, एंड then okay कर दीजिए। यहाँ पर एक है बटन फुल्ली डिफाइंड, ये वाला है फुल्ली डिफाइंड स्केच। यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे ऑटोमेटिक, ये कैलकुलेट करके ओके कर दो। ये भी एक शानदार तरीका है, नहीं तो आपको यहाँ से ड्रैग करके कोइंसिडेंट करना पड़ेगा। तो ये तो हमारा हो गया बॉस, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या है, यहाँ से आपको एक्सट्रूजन करनी है। कितने में एक्सट्रूजन करनी है, ये देखो ये भी हमारा 15 में ही है, तो आपको इधर 15 ले लेना है। दैट्स इट, इतना काम हो गया। अब एक काम आखिरी बच गया हमारा, ये जो है सो 32 डायमीटर 80 लेंथ। सेलेक्ट करेंगे स्केच, ये लिया मैंने सर्कल, इसको सेलेक्ट कीजिए 32 डायमीटर, ये लिया मैंने 32 डायमीटर, और इसको एक्सट्रूजन कितना करना है, 80 में करना है, 80 डाल देते हैं, 8080, देन ओके सी, ये हमारा परफेक्ट हो गया है, समझे। अब जरा देखिए ऑल आर थ्री, मतलब यहाँ यहाँ जितने भी हैं इन जगहों पर आपको 3 रेडियस लेना है फिलेट। तो ये मैंने लिया फिलेट 3 ले लो। अभी देखिए मैंने इसको सेलेक्ट किया, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं, इतने सारे आ रहे हैं और इतना सारा आ रहा है, तो कौन सा लेना है, या तो फिर इसके जगह पर मैं इसको ले लेता हूँ पहले, तो सी ये देखो इधर लिया गया है, इधर ले लेता हूँ मैं पहले, ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, या फिर ये चाहिए। तो ये वाला लास्ट वाला ले लेंगे हम लोग। पहला काम हमें यही करना है। ओके, और इसका जो रेडियस रहेगा वो तीन का रहेगा। सी, अच्छा इतना हो गया तीन का। आप चाहो तो यहाँ पर भी सेलेक्ट कर सकते हो तीन का। ओके ना, और कहीं पर है क्या? और कहीं तो नहीं है। ओके कर देते हैं, बाकी जो बचेगा सो हम बाद में ले लेंगे। सी, कमाल का है ना। अच्छा, अभी मैं अपने तरफ से क्या करता हूँ सो देखिए, इधर दस लेना चाहता हूँ, जैसे कि ये लिया। अब यहाँ पर देखिए इधर, इधर, इधर या फिर इधर, ये तो जमेगा नहीं, ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए। हाँ, ये लेना है तो ले सकते हो, दोनों हो गया। ठीक है, यहाँ पर जाता हूँ, फिर इसका मैं ले लेता हूँ। इस तरह से थोड़ा सा क्या होता है, आपका समय बचेगा। दूसरा वाला ले लो, ओके, फिर यहाँ से ले लो, ये दूसरा वाला ले लो, ओके, फिर ये लिया मैंने, ये भी दूसरा वाला ले लो, फिर यहाँ से ये ले लो। एक बार में आ जाता तो अच्छा था, नहीं आ रहा तो खैर कोई बात नहीं, कम से कम फिफ्टी परसेंट तो हमारी मेहनत बच रही है। ये देख लो, दो चार छः आठ, ओके ओके, सी हो गया काम, फाइनली डन। अच्छा, आपको चाहिए तो आप तीन तीन का ले सकते हैं, यहाँ से तीन का मैं ये एक का ले लेता हूँ, अपने मर्जी का मैं ले रहा हूँ। सी, यहाँ से आप चाहो ऐसे ले सकते हो और फाइनली डन, यहाँ से हमने इसको ले लिया। ठीक है, ओके, आई थिंक ये सारे बना दिए हम लोगों ने। देन ओके, कुछ बाकी रह जाए तो आप देख लेना। चलिए, तो ये देख लीजिए हमारा Crankshaft बनके हो गया है तैयार। ठीक है, सी ये कितना कमाल का है। आप चाहो तो यहाँ से ये ले लो, और यहाँ पर आप चाहें chrome, aluminium, steel, bronze, brass, copper, nickel, whatever जो लगता है आप ले लीजिए। चलिए, आई होप ये दोनों पार्ट आपको समझ में आ चुका होगा। मैं इसको कंट्रोल एस प्रेस करके सेव कर देता हूं। ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे तो पहला वाला पार्ट हमारा ये है पिस्टन, ये रहा पिस्टन, और दूसरा है हमारा Crankshaft. चलिए मिलेंगे फिर नेक्स्ट सेशन में।